दोस्तों, Kiran Rao इन दिनों अपनी फिल्म लापता लेडीज़ के लिए सुर्खियां बटोर रही है। इस फिल्म का निर्माण उन्होंने अपने पहले पति Aamir Khan के साथ मिलकर किया है। लापता लेडीज़ के प्रमोशन के दौरान अक्सर आमिर और Kiran Rao एक साथ देखे जा रही हैं। हाल ही में किरण अपनी निजी जिंदगी के बारे में मीडिया से खुलकर बातें करती दिखती है। Aamir Khan ने अपनी पहली पत्नी रीना दत्ता से साल 2002 में तलाक लिया था। तलाक के बाद कुछ लोगों का कहना था कि आमिर ने Kiran Rao की वजह से तलाक लिया। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान किरण ने कहा, लोगों को लगता है कि मेरी वजह से आमिर का तलाक हुआ, लेकिन यह गलत है। मैंने और आमिर ने फिल्म लगान की शूटिंग के दौरान एक दूसरे को डेट करना शुरू नहीं किया। लोग सोचते हैं कि मैं लगान में सहायक निर्देशक थी और इसी दौरान हम करीब आए। Kiran Rao ने आगे कहा, शायद कोई इस पर बात पर यकीन नहीं करेगा, लेकिन लगान की शूटिंग के दौरान मुश्किल से हमारी दो तीन बार बात हुई होगी। हमने साल 2004 में पहली बार एक दूसरे के साथ बाहर जाना शुरू किया था। उन दिनों आमिर मंगल पांडे की शूटिंग कर रहे थे। Kiran Rao और Aamir Khan साल 2005 में शादी के बंधन में बंधे थे। दोनों एक प्यारे से बेटे आज़ाद के माता पिता हैं। वहीं आपसी सहमति से किरण और आमिर 2021 में एक दूसरे से अलग हुए। किरण कहती है, मेरे लिए मेरी सबसे बड़ी प्राथमिकता मेरा बेटा है। मैं नहीं चाहती हूँ कि किसी भी वजह से उसे कोई चोट पहुँचे।